Hey guys, welcome back to the channel. I hope आप सभी अच्छे से होंगे। सो गाइस, जैसा कि आपने लास्ट व्लॉग में देखा कि किस तरीके से मैंने अपनी डॉटर की birthday party सेलिब्रेट की, एक छोटी सी पार्टी ऑर्गेनाइज की थी, पार्टी प्रिपरेशंस देखी, किस तरीके से हमने सेलिब्रेट किया, गिफ्ट्स देखे। और इस व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ कि मैंने क्या क्या रेसिपीज उस दिन बनाई थी। ज़्यादा कुछ नहीं बनाया था, पर जो भी बनाया था वो आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ। तो party decorations, gifts, return gifts, each and everything वो हमने एक दिन पहले ही प्रिपरेशंस करके रख दी थी और आज मैं सिर्फ कुकिंग करूँगी। कुकिंग में भी मैं सिर्फ स्नैक्स आइटम बना रही हूँ, दो से तीन। तो सबसे पहली डिश जो बना रही हूँ वो है dahi vada. उसके लिए मैंने वन डे बिफोर ही टैमरिन को और जो दाल होती है उसको सोक करके रख दिया था। दही बड़ों के लिए मैंने स्प्लिट मूंग दाल और उड़द दाल को इक्वल रेशो में लेके ओवरनाइट सोक करने के लिए रख दिया था। और ये है नेक्स्ट डे। तो ये टैमरिन अच्छे से सोक हो चुकी है। इसको हम चम्मच से इसको मैश कर लेंगे और चलनी से छान लेंगे ताकि कोई भी रेशा ना रहे। और दही बड़े एक पार्टी के लिए बहुत ही अच्छी डिश रहती है। अगर आप सेम डे नहीं तो उसको एक दो दिन पहले भी अगर बना के रखोगे तो वो ख़राब नहीं होती है। और मेरी पार्टी में मोस्टली दही बड़े मैं बनाती ही बनाती हूँ, सबको बहुत पसंद आते हैं।
और आप देख सकते हो कि मैंने पल्प निकाल के रेडी कर लिया है। इसमें थोड़ा वाटर भी ऐड किया है और अब हम इसको पकने के लिए चढ़ा देते हैं। एक दो मिनट तक इसमें बॉईल आने के बाद में हम ऐड करेंगे कुछ मसाले, red chilli powder, black pepper, garam masala, जीरा पाउडर और सॉल्ट में दोनों तरह के सॉल्ट ऐड करेंगे, वाइट वाला और ब्लैक सॉल्ट भी।
ये चटनी मैं बहुत ही सिंपल सोबर तरीके से बना रही हूँ, लाइक फटाफट वाली चटनी है, एक ही दिन में बहुत सारी चीज़ें बनानी है। जैसे कई लोग इसके अंदर किशमिश और डेट्स भी डालते हैं, वो सब कुछ मैं नहीं डाल रही हूँ और रन्नू को भी बिल्कुल पसंद नहीं है। और ये चटनी आप 15 डेज से वन मंथ तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हो। तो जब तक चटनी बन रही है तब तक मैं दूसरी डिश की तैयारी कर लेती हूँ। सेकेंड डिश में बना रही हूँ egg puff pastry. उसके लिए मैं यहाँ पे मसाला तैयार कर रही हूँ, जिसमें लिया है मैंने ऑयल, जीरा, बारीक कटे हुए प्याज, ग्रीन चिली और इसको हम हल्का सा सौते करेंगे।
फिर हम ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट और ये पकता है जब तक हम चटनी में ऐड कर देते हैं गुड़। यहाँ पे मैं लक्ष्मी का देसी जैगरी यूज़ करती हूँ, ये बहुत ही सॉफ्ट होता है, ये देखिए इजीली निकल भी जाता है। सो चटनी में हम आधा गुड़ और आधा शुगर ऐड करेंगे और अगेन फिर टेन मिनट्स तक इसको पकने के लिए रख देंगे एंड आपको पता चल जाएगा जैसे ही चटनी थोड़ी थिक होने लग जाए चटनी रेडी है। और यहाँ पे प्याज थोड़ी पकने के बाद में हमने ऐड किया है टमाटर और उसके बाद में कुछ स्पाइसेस जिसमें रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर और सॉल्ट। और वो मसाला पक रहा है जब तक मैं यहाँ पे थोड़ा एग को हल्का सा बटर लगा के एंड then इस पर मैंने हल्दी स्प्रिंकल करी है सॉल्ट डाल के एंड जो एग है उनको मैं हल्का सा फ्राई कर लूँगी ताकि नमक वगैरह इसमें अच्छे से हो जाए। ये स्टेप ऑप्शनल है, अगर आपको एग्स को फ्राई नहीं करना है तो भी चलेगा। तो यहाँ पे एग्स फ्राई हो चुके हैं, साइड में मसाला भी रेडी हो चुका है, टैमरिन की चटनी बन गई है। बस लास्ट में मैंने इसमें धनिया स्प्रिंकल करा है। और अब मैं दही बड़ों के लिए दाल को ग्राइंड कर लूँगी। तो दही बड़े बनाते वक्त हमें एक दो चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। जब भी हम इस दाल को ग्राइंड करते हैं तो कम से कम पानी का यूज़ करना चाहिए। जितना नीड है, नेसेसरी है, उतना ही लेंगे, because हमें इसके वड़े निकालने हैं। तो अगर ज़्यादा पानी होगा तो ज़्यादा ऑयल उसमें हो जाएगा। और ग्राइंड करते वक्त मुझे इसको बिल्कुल स्मूथ पेस्ट नहीं बनाती हूँ मैं, थोड़ा थोड़ा सा दरदरा सा रखती हूँ ताकि दही बड़े में जो टेस्ट है वो अच्छा आता है। और दूसरा मेन इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि दही बड़े की जो दाल है उसको हमें अच्छे से फेंटना है ताकि आपके जो दही बड़े हैं वो अच्छे से फ्लफी और सॉफ्ट बने। इसके लिए पहले मैं जैसे हाथ से फेंटती थी तो 15 से 20 मिनट्स तक मैं फेंटती थी, तो ये जो दाल है वो जस्ट डबल हो जाती थी एंड एकदम वाइट हो जाती है। और अभी मैं ये बीटर का यूज़ कर रही हूँ, जब से बीटर आया तो थोड़ा काम मेरा कम हो चुका है। तो आप देखेंगे कि दाल पहले कितनी क्वांटिटी में थी और बीट बीट करने के बाद में इसकी क्वांटिटी जस्ट डबल हो गई है। तो यहाँ पे मैंने दाल को बीट करने का काम मेरी डॉटर को दे दिया है। तब तक मैं ये पफ पेस्ट्री रेडी कर लेती हूँ ताकि सेम टाइम पे सारा जो काम है वो वाइंड अप हो जाएगा। ये जो पफ पेस्ट्री शीट्स है ये रेडीमेड है, मैं ये वॉलमार्ट से लेकर आई थी। और इसमें अगर आपको जब यूज़ करना है उसके आधे घंटे पहले बाहर निकाल दीजिए। एंड then देखिए इसमें ये दो से तीन इतनी लेयर आती है। इसको मैंने थोड़ा सा बेलन से इसको बेल लिया है और इसके तीन सेक्शंस कर दिए हैं। एंड इसके बाद में सबसे पहले मैं जो ये मसाला मैंने बनाया था उसको इस तरीके से रख दूंगी। और मसाला रखने के बाद में हम रखेंगे फ्राई किए हुए एग्स। ये देखिए इस तरीके से हम रख देंगे और इसकी जो किनारे रहती है उसको जॉइंट करने के लिए हमें पानी का यूज़ करना पड़ेगा ताकि जब हम ओवन में रखें तो ये खुल ना जाए। और किसी भी शेप में आप इसको बना सकते हो। ये देखिए इस तरीके से ये जॉइंट करके हम रख देंगे। और कुछ एक मैंने डिफरेंट डिफरेंट शेप में भी बनाई थी जस्ट ट्राई करने के लिए। और मैं इस तरीके से इसके ऊपर बटर लगा के ओवन में 250 का टेम्परेचर सेट करके इसको 20 से 25 मिनट्स तक के लिए रख दूंगी। और ये देखिए यहाँ पे पफ पेस्ट्री रेडी है, बहुत ही अच्छे से अंदर से बेक हो चुकी है ये।
और यहाँ पे दही बड़े के बैटर में मैंने हींग, जीरा और सॉल्ट ऐड किया है। मैं शूट करना भूल गई थी, तो आप इसमें हाफ टी स्पून के करीब जीरा और सॉल्ट आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग और हींग बिल्कुल वन फोर्थ टी स्पून, बिल्कुल थोड़ी सी हींग डालनी है। एंड इस तरीके से हम वड़े निकाल लेंगे। फ्लेम जो है वो हमें स्टार्टिंग में हाई रखनी है, then medium flame पे हम ये सभी वड़े निकाल लेंगे।
और इनको हम एट टू टेन डेज़ तक आराम से फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। इनको ठंडे होने के बाद में एयर टाइट कंटेनर में डाल के फ्रिज में रख दीजिए और जब भी आपको खाने हो उतनी ही काउंट में या क्वांटिटी में निकाल के आप इनको खा सकते हैं। और जब भी हमें दही वड़ों को सर्व करना है उसके 15 मिनट्स बिफोर इनको ल्यूक वार्म वाटर में इनको इस तरीके से सोक करके रख देंगे और आफ्टर that इनको पूरा स्क्वीज़ करके, और आप देख सकते हो कि इसमें पूरा ऑयल भी निकल चुका है। Then हम इसके ऊपर दही ऐड करेंगे, जो हमने चटनी बनाई थी, ये देखिए कितनी थिक हो गई है ये चटनी। और उसके बाद में इसमें जीरा स्प्रिंकल कर देंगे, सॉल्ट है and red chilli powder and आपके दही बड़े रेडी हैं। और नेक्स्ट रेसिपी जो मैंने बनाई थी khaman dhokla, ये मैं रेडीमेड पैकेट से बना रही हूँ, इंडियन स्टोर से लेकर आई थी। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं रहता है, दो तीन स्टेप्स रहते हैं और सारे इंस्ट्रक्शन बॉक्स पे लिखे हुए ही रहते हैं। तो सबसे पहले मैंने जो इडली कुकर है उसमें ऑयल वगैरह लगा के इसको रेडी कर दिया है। इसका जो सिरप है वो बना के रेडी कर दिया था। सिरप बनाने के लिए मैंने ऑयल लिया था, उसमें राई, जीरा और curry leaves, green chilli cut करके उसमें थोड़ा सा छौंक दे दिया था, then पानी डाल दिया था। उसके बाद में मैंने शुगर और सॉल्ट ऐड किया था। ये सिरप रेडी हो चुका है। और इसका बैटर बनाने के लिए मैंने इसमें वाटर और ऑयल ऐड किया था और इस तरीके से हम इसका बैटर तैयार कर लेंगे। एंड इमीडिएटली इसको बनाते ही हमें मोल्ड में डाल देना है। और इसका जो बैटर है वो हमें स्मूथ बनाना है, बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं रहने हैं। और जो बेसन के पकौड़े का जो हम घोल बनाते हैं उस टाइप से इसका बनाना है, बिल्कुल इसको लिक्विड नहीं करना है, ना ही बहुत ज़्यादा थिक करना है। और मैंने ये रेसिपीज़ इस तरीके से चूज़ करी थी, मेरी डॉटर के बर्थडे के लिए मैं बना रही थी। उसकी जो फ्रेंड्स थी वो अमेरिकन्स भी थी, इंडियंस भी थी, तो ये रेसिपी सभी उनको बहुत अच्छी लगी थी। ज़्यादा स्पाइसी या फिर कुछ इस टाइप का नहीं बनाया था मैंने। एंड फिफ्टीन से ट्वेंटी मिनट्स के अंदर आपका ये खमन बन के रेडी हो जाएगा। आप नाइफ से भी डाल के चेक कर सकते हो, अगर वो उस चाकू के चिपक रहा है it means अभी उसको और नीड है बनने के लिए। और ये बनने के बाद में हम इस पे ये जो सिरप बनाया था उसको इस तरीके से डाल देंगे और ये खमन रेडी है। So guys that's it for today's vlog. तो आज के व्लॉग में मैंने आप लोगों के साथ में khaman dhokla, dahi vada, dahi bhalla और egg puff pastry आप लोगों के साथ में शेयर की। ये रेसिपीज़ बच्चों को बहुत अच्छी लगी थी एंड uh, ये जो पार्टी थी हमने बच्चों के हिसाब से ही शॉर्ट एंड स्वीट ऑर्गेनाइज की थी। कुछ हमने बाहर से ऑर्डर किया था जैसे पिज़्ज़ा, चिप्स वगैरह, फ्रेंच फ्राइज़, ये सब कुछ हमने एक किड्स के अकॉर्डिंग ये पार्टी ऑर्गेनाइज की थी। और अगर आप मेरे इस चैनल पे पहली बार आए हो और आपको इस तरह के डेली लाइफ vlogs देखना पसंद है तो subscribe to my channel. Thank you so much for watching my video. Take care, bye bye. मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग।